नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में दोबारा लागू हो सकता है लॉकडाउन। कोरोना की तीसरी लहर के आगमन की आशंका दूर नहीं हुई है। बता दें, ऐसे में एक छोटी सी लापरवाही झारखंड को दोबारा लॉकडाउन की तरफ ले जा सकती है। कोरोना संक्रमित की बढ़ती संख्या ने एक बार फिर से सभी को डरा दिया है। बता दें, अगस्त माह में हर दिन मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। जुलाई के बीच में संक्रमितों की संख्या बढ़ी थी, लेकिन दूसरी ओर स्वस्थ होने वालों की संख्या भी अच्छी रही, जिसके बाद संक्रमितों की संख्या में कुछ अधिक बढ़ोतरी नहीं हुई थी। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान में बताया है कि रांची, खूंटी, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, रामगढ़ जिलों के कुछ इलाकों में तेज बारिश हो सकती है। वहीं मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। बता दें, राज्य के उत्तर पश्चिमी और उत्तर पूर्वी भागों में कुछ इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी की गई है। पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा आदि जिले इसमें शामिल हैं। राज्य के उत्तर पूर्वी भागों देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ तथा साहेबगंज के लिए भी येलो अलर्ट जारी किया गया है। बाबा बैद्यनाथ एयरपोर्ट के नाम से जाना जाए Deoghar airport, CM Hemant. Jharkhand airport का नाम बाबा बैद्यनाथ एयरपोर्ट रखने की मांग को लेकर झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया को पत्र के माध्यम से प्रस्ताव रखा है। उन्होंने कहा है कि जनता की मांग को देखते हुए इस एयरपोर्ट का नाम बाबा बैद्यनाथ एयरपोर्ट होना चाहिए। पत्र के माध्यम से सीएम श्री सोरेन ने कहा कि देवघर शहर बाबा बैद्यनाथ धाम के रूप में पहचाना जाता है। ऐसे में इस एयरपोर्ट का नाम बाबा बैद्यनाथ के नाम से होने से बाबा भोलेनाथ सहित श्रद्धालुओं का मान बढ़ेगा। उन्होंने प्रस्ताव के माध्यम से कहा है कि बाबा बैद्यनाथ को जल अर्पण के लिए लाखों की संख्या में पर्यटक देवघर आते हैं। इसको ध्यान में रखकर ही देवघर में एयरपोर्ट का निर्माण किया गया है। सीएम हेमंत का गुणवत्तापूर्ण उच्च शिक्षा का प्लान। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के कार्यों की समीक्षा के दौरान अधिकारियों को निर्देश दिया कि उच्च शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर योजना बनानी होगी, अन्यथा हम राज्य के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा नहीं दे सकेंगे। झारखंड के विभिन्न विश्वविद्यालय में शिक्षकों के रिक्त पदों को भरने के लिए कुलपति के साथ बैठक कर नियुक्ति में आ रही अड़चनों को यथाशीघ्र दूर करें, ताकि छात्रों की शिक्षा में किसी तरह की बाधा उत्पन्न न हो। धनबाद जज हत्याकांड में सीबीआई जांच रिपोर्ट से झारखंड हाईकोर्ट असंतुष्ट। झारखंड के धनबाद सिविल कोर्ट के जज उत्तम आनंद हत्याकांड मामले में गुरुवार को सीबीआई ने झारखंड हाईकोर्ट को जांच रिपोर्ट सौंपी। अदालत ने नाराजगी जाहिर करते हुए जांच पदाधिकारियों से कई सवाल पूछे, जिसका वे संतोषजनक जवाब नहीं दे सके। बता दें, 20 अगस्त को अगली सुनवाई होगी। जज उत्तम आनंद हत्याकांड की सीबीआई जांच चल रही है। सुप्रीम कोर्ट ने झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को इस मामले में सीबीआई जांच की साप्ताहिक निगरानी करने का आदेश पिछले दिनों जारी किया था।
झारखंड के पलामू में ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन। झारखंड के पलामू जिले के अनुमंडलीय अस्पताल हुसैनाबाद में नवनिर्मित ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन स्थानीय विधायक कमलेश कुमार सिंह ने किया। उन्होंने कहा कि राज्य का पहला अनुमंडलीय अस्पताल हुसैनाबाद है, जहां ऑक्सीजन प्लांट की व्यवस्था की गई है। बता दें, हुसैनाबाद विधायक कमलेश कुमार सिंह ने कहा कि ऑक्सीजन प्लांट का लाभ अनुमंडल क्षेत्र के तीन लाख से अधिक लोगों को मिलेगा। उन्होंने कहा कि अब ऑक्सीजन की कमी से किसी की जान नहीं जाएगी। कोरोना की संभावित तीसरी लहर के मद्देनजर शिशु आईसीयू की व्यवस्था भी कर दी गई है। झारखंड के पूर्व सीएम के प्रधान सचिव के आप्त सचिव के माता-पिता की हत्या। झारखंड के पलामू जिले के मेदिनीनगर में राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव के आप्त सचिव अरविंद कुमार के माता-पिता की गला रेत कर हत्या कर दी गई है। उनके माता-पिता मेदिनीनगर के कुंड मोहल्ला स्थित आवास में रहते थे। बता दें, गुरुवार की सुबह दोनों का शव अलग अलग कमरे में पड़ा मिला। पुलिस जांच में जुट गई है। सूचना मिलने के बाद पलामू के एसपी चंदन कुमार सिन्हा घटनास्थल पर पहुंचे। पुलिस हत्यारों तक पहुंचने के लिए खोजी कुत्ते की मदद ले रही है। स्वतंत्रता दिवस को लेकर झारखंड में चौकसी बढ़ी। स्वतंत्रता दिवस के पूर्व झारखंड में पुलिस अलर्ट पर है। बता दें, सभी जिलों में चौकसी बढ़ा दी गई है ताकि इस राष्ट्रीय महापर्व पर कोई अनहोनी न हो। जिलों में चौकसी बढ़ा दी गई है। पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों में विशेष चेकिंग अभियान चलाने, होटल लॉज में संदिग्धों पर नजर रखने, रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट व भीड़ भाड़ वाले स्थानों पर विशेष निगरानी रखने का निर्देश दिया है। स्वतंत्रता दिवस पर झारखंड पुलिस के 33 अफसरों को मिलेगा वीरता के लिए पुलिस पदक। झारखंड पुलिस के 33 अफसरों कर्मियों को स्वतंत्रता दिवस के दिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के हाथों वीरता के लिए पुलिस पदक दिया जाएगा। बता दें, पुलिस मुख्यालय ने सभी 33 अफसरों कर्मियों की सूची जारी की और निर्देश दिया कि वह 12 अगस्त को रांची के एसएसपी को रिपोर्ट करे। ऐसा इसलिए ताकि स्वतंत्रता दिवस के पूर्व पूर्वाभ्यास किया जा सके। उन्होंने निर्धारित ड्रेस में उपस्थित होने के लिए आदेश जारी किया है। ज्ञात हो कि सरकार की ओर से विशिष्ट सेवा देने वाले पुलिस अधिकारियों को हर वर्ष सम्मानित किया जाता है। झारखंड में चौवालीस नए केस मिले हैं, जो रांची से 28, पूर्वी सिंहभूम से 5, धनबाद से 7, देवघर से 1, चतरा से 2, दुमका से 1 मिले हैं। झारखंड में उनतीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 211 है। भारत में चालीस हजार छियासठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख उनासी हज़ार सात सौ बानवे है। झारखंड आने वाले हाथी व्हाट्सएप से ट्रैक होंगे। ओडिशा और बंगाल से झारखंड आने वाले हाथियों के झुंड पर नजर रखने के लिए अंतर्राज्यीय एलिफेंट मूवमेंट व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है। बता दें, इस ग्रुप में कोल्हान के सभी जिलों के डीएफओ के अलावा ओडिशा के कई जिलों के डीएफओ को इसमें शामिल किया गया है। कोल्हान में हाथियों के उत्पात को रोकने में ये ग्रुप काफ़ी कारगर साबित हो रहा है। बता दें, अब इस ग्रुप में रांची के डीएफओ को भी शामिल करने की कवायद शुरू की गई है।
विश्वविद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए सीएम ने दिया निर्देश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के विश्वविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति में आ रही अड़चनों को अविलंब दूर करने का निर्देश उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग को दिया है। इसके लिए उन्होंने विश्वविद्यालय के कुलपतियों के साथ बैठक कर मामले को निपटाने को कहा है। बता दें, गुरुवार को वे उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग के काम की समीक्षा कर रहे थे। प्रोजेक्ट भवन में आयोजित समीक्षात्मक बैठक में उन्होंने कहा कि उच्च शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर योजना बनानी होगी। बीआईटी मेसरा के कुलपति ने राहत कोष के लिए 12 लाख का चेक सौंपा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से बीआईटी मेसरा के कुलपति इंद्रनील मन्ना और रजिस्ट्रार कर्नल सुखपाल सिंह खेतरपाल ने गुरुवार को मुलाकात की। कुलपति ने मुख्यमंत्री राहत कोष के लिए बारह लाख छप्पन हज़ार दो सौ तैंतीस रुपये का चेक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को सौंपा। बता दें, मुख्यमंत्री ने बीआईटी को इस पहल के लिए उन्हें धन्यवाद दिया। झारखंड में ब्लैक फंगस का एक और मरीज, कुल एक सौ सड़सठ। झारखंड में गुरुवार को ब्लैक फंगस का एक और मरीज मिला है। इसके साथ ही राज्य में ब्लैक फंगस के कुल मरीजों की संख्या एक सौ सड़सठ हो गई है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के अनुसार इनमें से 106 मरीजों में ब्लैक फंगस के लक्षण पाए गए हैं, जबकि इकसठ मरीज संदिग्ध हैं। झारखंड में ब्लैक फंगस से अब तक इकतीस लोगों की मौत भी हुई है, जबकि 115 लोग ठीक होकर अस्पताल से डिस्चार्ज हो चुके हैं। झारखंड के गोड्डा जिले में डायरिया का कहर। गोड्डा जिला के महंगामा में डायरिया का कहर देखने को मिल रहा है। बता दें, एक दिन के बाद एक डायरिया के मरीजों में इजाफा हो रहा है। बीते दिनों भी गोड्डा जिला में लगातार डायरिया के मरीजों में बढ़ोतरी को देखते हुए गोड्डा के स्वास्थ्य विभाग कई गाँव में लोगों के बीच सावधानी और जागरूकता फैलाया, लेकिन अचानक महंगामा अस्पताल में एक साथ आठ डायरिया के मरीज भर्ती हुए हैं। बता दें, इस बीमारी को लेकर महंगामा रेफरल अस्पताल के डॉक्टर अभिषेक सानू ने बताया कि यह बीमारी ज़्यादातर खराब पानी का सेवन करने और जंक फूड खाने से होता है। राहुल गांधी का ट्विटर लॉक होने पर झारखंड में विरोध। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के पूर्व अध्यक्ष और पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी समेत अन्य कई नेताओं के आधिकारिक ट्विटर हैंडल को लॉक किए जाने के विरोध में झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष सह राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव के नेतृत्व में पार्टी कार्यकर्ताओं ने गुरुवार को कांग्रेस भवन में विरोध प्रदर्शन किया। झारखंड में मेडिकल प्रोटेक्शन बिल लाने की तैयारी। झारखंड में तीन साल बाद एक बार फिर संशोधन के साथ झारखंड चिकित्सा सेवा से संबद्ध व्यक्तियों चिकित्सा सेवा संस्थान विधेयक लाने की तैयारी है। बता दें, यह विधेयक तीन साल पूर्व विधानसभा के मानसून सत्र में आना था, लेकिन किसी कारण से नहीं आ सका था। अब इस विधेयक को विधानसभा सचिवालय से वापस मंगाकर कुछ संशोधन के साथ फिर से सदन में रखने जाने की तैयारी है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के एक पदाधिकारी के अनुसार इस विधेयक को कुछ संशोधन के साथ विभागीय मंत्री को प्रस्ताव के रूप में भेजा जा रहा है।
रांची रेल मंडल ने निक्की व सलीमा को किया सम्मानित। टोक्यो ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम में भाग लेने वाली झारखंड की दो खिलाड़ी निक्की प्रधान और सलीमा टेटे को रांची रेल मंडल ने गुरुवार को सम्मानित किया है। बता दें, रांची रेल मंडल के डीआरएम प्रदीप गुप्ता ने दोनों खिलाड़ियों को शॉल ओढ़ाकर सम्मानित किया। डीआरएम ने कहा कि रेलवे खेल को सदैव सपोर्ट करता रहा है। यही वजह है कि ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम में सबसे अधिक तेरह खिलाड़ी रेलवे के ही थे। एक साल के भीतर जेल से छूटे अपराधियों का करे सत्यापन। ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने कहा कि दुष्कर्म और अपहरण के मामले को प्राथमिकता के आधार पर निष्पादित किया जाए। इस मामले में किसी भी हाल में लापरवाही नहीं बरते। आदेश का पालन नहीं किया गया तो संबंधित पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की जाएगी। बता दें, ग्रामीण एसपी गुरुवार को समाहरणालय में इलाके के डीएसपी और थानेदारों के साथ बैठक कर रहे थे। बैठक में ग्रामीण एसपी ने थानों में लंबित मामलों की समीक्षा की और निर्देश दिया कि हर हाल में जल्द से जल्द मामलों का निष्पादन करे। उन्होंने थानेदारों से कहा कि एक साल के भीतर जेल से छूटे अपराधियों का सत्यापन करें, उनकी गतिविधियों पर नजर रखें। झारखंड में परिवहन संबंधी शुल्क महंगा। झारखंड में गुरुवार से परिवहन संबंधी शुल्क महंगा हो गया है। बता दें, बुधवार को परिवहन विभाग के संयुक्त सचिव के हस्ताक्षर से झारखंड मोटर गाड़ी नियमावली 2021 की अधिसूचना जारी कर दी गई है। गजट का भी प्रकाशन हो गया है, यानी अब वाहनों का परमिट, ड्राइविंग व लर्निंग लाइसेंस लेने हो या फिर परिवहन संबंधित कोई और शुल्क, सभी में बढ़ोतरी की गई है। बता दें, झारखंड मोटर गाड़ी नियमावली 2021 को 27 जुलाई को कैबिनेट से मंजूरी दी गई थी। हजारीबाग पुलिस लाइन में पुलिसकर्मी की मौत। झारखंड के हजारीबाग पुलिस लाइन में प्रतिनियुक्त पुलिसकर्मी राम कुमार महतो का शव गुरुवार की अहले सुबह पुलिस लाइन के चबूतरे के पास मिला है। बता दें, एक खुदकुशी है या मैगजीन निकालने के क्रम में गोली चलने से उनकी मौत हुई है, इसकी जांच की जा रही है। शव मिलते ही तत्काल पुलिस लाइन के पुलिसकर्मी वरीय अधिकारियों को जानकारी देकर एचएमसीएच ले गए। बता दें, मेंस एसोसिएशन के मंत्री भीखू पासवान ने कहा है कि पुलिसकर्मी राजकुमार महतो ने खुद की सर्विस राइफल से गोली मारी है या राइफल के मैगजीन निकालने के क्रम में गोली चलने से उसकी मौत हुई है, यह जांच का विषय है। धन्यवाद।